बड़ी खबर, खालिस्तान समर्थक अमृतपाल से जुड़ी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। amritpal singh का साथी पप्पलप्रीत सिंह गिरफ्तार हुआ है। दिल्ली और Punjab Police के ज्वाइंट ऑपरेशन में पकड़ा गया है पप्पलप्रीत। पंजाब के होशियारपुर से पप्पलप्रीत को गिरफ्तार किया गया है। इस वक्त की बड़ी खबर, पप्पलप्रीत 18 मार्च से अमृतपाल के साथ फरार हुआ था। Punjab Police को अभी भी amritpal singh की तलाश है और थोड़ी देर में Punjab Police के IG प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तो एक बड़ी खबर, एक बड़ी जानकारी, खालिस्तानी समर्थक वारिस पंजाब दे का प्रमुख amritpal singh का करीबी पप्पलप्रीत सिंह गिरफ्तार हुआ है। कई राज्यों की पुलिस पप्पलप्रीत को तलाश कर रही थी और अमृतपाल को भी तलाश किया जा रहा था। और अभी आपको सीधी तस्वीरें दिखाते हैं Punjab Police की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। Punjab Police के IG Sukhchain Gill press conference कर रहे हैं, उनके साथ और भी ऑफिसर हैं। क्या कुछ जानकारी देंगे, किस तरह से इस गिरफ्तारी को अंजाम दिया गया और अमृतपाल को लेकर क्या कुछ कहेंगे, ये देखने वाली बात होगी। सीधे तस्वीरें आपको दिखाते हैं। ये सीधी
ਕੰਮ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਦੱਸ ਦਿਓ ਜਦੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ।
Punjab Police की प्रेस कॉन्फ्रेंस, papalpreet Singh amritpal singh का साथी गिरफ्तार हुआ है। प्रीत को होशियारपुर से गिरफ्तार कर चुकी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि पप्पलप्रीत का पाकिस्तान के आईएसआई से सीधा संपर्क था। भगोड़े अमृतपाल के पाकिस्तान भागने की भी आशंका जताई गई थी। जिस
ਤੇ ਬਹੁਤ ਇਫੈਕਟਿਵ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਲੂ ਸੀਗੇ ਇਸ ਮੈਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਪੱਪਲਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਐਸੋਸੀਏਟ ਆ amritpal singh ਦਾ, ਉਹਨੂੰ Punjab Police ਨੇ ਔਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਰੂਰਲ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੱਥੂ ਨੰਗਲ ਦੇ ਏਰੀਏ ਤੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵਾਈਟਲ ਕਲੂ ਸੀਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸ਼ਲਾਘਾ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਰੂਰਲ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਮਾਨਯੋਗ ਡੀਜੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਤੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਾਈਡੈਂਸ ਦੇ ਹੇਠ। ਪੱਪਲਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਡਿਟੇਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਐਨਐਸਏ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਪਏਗੀ ਐਨਐਸਏ ਦੇ ਤਹਿਤ ਉਹ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਪਏਗੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹ 6 ਹੋਰ ਕੇਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਂਟਡ ਆ।
ਔਰ ਫਰਦਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੋਰ ਹੋਏਗੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। Punjab Police ने मानयोग सीएम साहब की इंस्ट्रक्शंस पे बहुत इफेक्टिव काम किया है। इस केस में एक स्पेशल ऑपरेशन जो चल रहा था, इसमें हमारे पास वाइटल क्लूज थे, जिसमें पप्पलप्रीत सिंह जो मेन एसोसिएट है amritpal singh का, उसको Punjab Police ने, खास करके अमृतसर रूरल पुलिस ने, कत्थू नंगल एरिया है अमृतसर में, वहां से अरेस्ट किया है। Punjab Police ने इसको एनएसए में डिटेन किया है। इसके अलावा 6 और केसेस इस पे रजिस्टर्ड हैं, जो time to time as per legal process उस पर काम किया जाएगा बाद में। और इस केस में अभी और फर्दर जो भी डेवलपमेंट होगी टाइम टू टाइम आपके साथ शेयर की जाएगी। Punjab Police under the instructions of honourable CM Punjab has taken a very effective step. Punjab Police has been successful in arresting Papalpreet Singh. Papalpreet Singh is main associate of Amritpal Singh. He has been arrested from the area of Kathunangal in Amritsar, and Amritsar Police under the leadership of Honorable DGP Punjab, they have arrested Papalpreet. He has been detained under NSA. There are 6 other cases which have been registered against him, and further legal action will be taken as per law and in accordance with law. Any further development in this case or in this matter will be shared with the media soon. Thank you so much.
इसने अपनी इंफॉर्मेशन देने के बाद पत्रकारों के सवालों के जवाब देने से बचाव किया। और बड़ी खबर, पप्पलप्रीत सिंह अमृतपाल का साथी गिरफ्तार हुआ है। एनएसए उस पर लगाया गया है, उससे जानकारी हासिल की जा रही है। बहुत ज्यादा बचने से बचते नजर आए Punjab Police के अधिकारी और उन्होंने इस बात की जानकारी दी कि पप्पलप्रीत को पकड़ लिया है, किन किन धाराओं में, किन किन केसेस में उसको गिरफ्तार किया गया, उस पर पहले से भी कुछ केस थे और उससे बहुत कुछ पता चल जाएगा। amritpal singh का साथी पप्पलप्रीत सिंह गिरफ्तार हुआ है। दिल्ली और Punjab Police के ज्वाइंट ऑपरेशन में पकड़ा गया है। पंजाब के होशियारपुर से पप्पलप्रीत सिंह को गिरफ्तार किया गया है। पप्पलप्रीत 18 मार्च से अमृतपाल के साथ फरार हुआ था। Punjab Police को अभी भी amritpal singh की तलाश है और Punjab Police ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात की जानकारी भी दी और पुष्टि भी की है कि एनएसए के तहत पप्पलप्रीत की गिरफ्तारी हुई है। उस पर और भी कई केसेस पहले से दर्ज थे, बहुत से केसेस में उसकी तलाश थी। amritpal singh 18 मार्च से फरार चल रहा है और उसकी तलाश पंजाब के बाहर के राज्यों में भी की जा रही है। Punjab Police ने स्पेशल सेल की मदद से एक बड़ा ऑपरेशन चलाया है, इस तरह की खबरें भी हैं, जिसके बाद पप्पलप्रीत सिंह को गिरफ्तार किया गया। पुलिस की टीम समेत एजेंसियां लगातार अमृतपाल की तलाश में जुटी हुई हैं।
क्या कुछ कहना है Punjab Police का, एक बार फिर से आपको सुनाते हैं।
पप्पलप्रीत सिंह जो मेन एसोसिएट है amritpal singh का, उसको Punjab Police ने, खास करके अमृतसर रूरल पुलिस ने, कत्थू नंगल एरिया है अमृतसर में, वहां से अरेस्ट किया है। Punjab Police ने इसको एनएसए में डिटेन किया है। इसके अलावा 6 और केसेस इस पे रजिस्टर्ड हैं जो time to time as per legal process उस पर काम किया जाएगा बाद में। और इस केस में अभी और फर्दर जो भी डेवलपमेंट होगी टाइम टू टाइम आपके साथ शेयर की जाएगी। Punjab Police under the instructions of honourable CM Punjab has taken a very
Harsimrat, Papalpreet की गिरफ्तारी के बारे में जवाब देने के बाद, बात बताने के बाद Punjab Police ने और ज्यादा बात करने से मना कर दिया। इसको किस तरह से देखा जाए और पप्पलप्रीत की गिरफ्तारी अमृतपाल तक पहुंचने के लिए किस तरह से महत्वपूर्ण है?
जी बिल्कुल नासिर जी, आपको बता दें कि लगातार जो है पिछले कई दिनों से पपलप्रीत और अमृतपाल को लेकर के एक अभियान जो है वो चलाया गया था। दिल्ली पुलिस और Punjab Police मिलकर इस काम को कर रही थी। वहीं अभी तक अमृतपाल तो नहीं मिल पाया है, पर उसका साथी, उसका राइट हैंड कहा जाने वाला जो साथी है पपलप्रीत, वो आज गिरफ्तार कर लिया गया है। सुबह ही ये जानकारी जो है वो आ गई थी कि जो गिरफ्तारी है वो होशियारपुर से हुई है। पर आपको बता दें कि इसको लेकर के जो है आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो आईजी सुखचैन गिल ने यहाँ पर की थी चंडीगढ़ में। पर इसके बजाय कुछ ज्यादा जानकारी देने की बजाय, जो कि ब्रेकिंग में पहले ही सूत्रों के हवाले से पता लग गई थी कि ये जो गिरफ्तारी है वो होशियारपुर से हुई है और वहां पर ये दिल्ली पुलिस और Punjab Police का एक साझा ऑपरेशन था जिसके चलते ये गिरफ्तारी हुई है। इसके अलावा कोई और जानकारी या कोई नए तथ्य जो हम कहें कि वो अभी तक नहीं दिए गए हैं। इसके बारे में कोई भी बातचीत करने से सुखचैन गिल ने, जो आईजी हैं पंजाब के, उन्होंने मना कर दिया। वो आए, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने सिर्फ ये बताया कि जो पपलप्रीत है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि उन्होंने जो सूत्रों के हवाले से जानकारी थी उसे पुख्ता कर दिया और बता करके वो चले गए। उन्होंने सिर्फ इतना बताया कि होशियारपुर के प्रॉपर कथुनंगल जगह से जो है वो गिरफ्तारी हुई है। इसके अलावा ना तो उन्होंने कोई सवाल लिया और ना ही किसी और बात का जवाब देना उचित समझा।
अब हरसिमरत, एक बात ये बताएं कि पप्पलप्रीत सिंह की गिरफ्तारी अमृतपाल तक पहुंचने के लिए एक महत्वपूर्ण जरिया बन सकती है या फिर और भी कुछ पुलिस को अभी लग रहा है कि बहुत कुछ करना होगा?
बिल्कुल नासिर जी, आपको बता दें कि जिस तरह से पपलप्रीत की गिरफ्तारी हुई है, बहुत समय से जो है पुलिस वो ढूंढ रही थी पपलप्रीत और अमृतपाल को। और वहीं पपलप्रीत जो है वो राइट हैंड माना जाता है, कहा जाता है कि पपलप्रीत के कहे ही अमृतपाल जो है वो काम करता था, उसके आगे की जो रणनीति होती थी वो पपलप्रीत तैयार करता था। तो ये हम कह सकते हैं कि मात्र एक कदम दूर है अब अमृतपाल से पुलिस, क्योंकि पपलप्रीत जैसे ही हाथ में आया है तो जरूर कोई ना कोई जानकारी जो है वो पपलप्रीत से निकलेगी और बहुत जल्द जो है वो अमृतपाल तक पहुंच सकती है।
क्या हरसिमरत, इस तरह की भी कुछ चर्चाएं हैं मीडिया में या फिर कहीं से कुछ इस तरह की खबरें हैं कि आखिर अमृतपाल है कहां? पंजाब में ही कहीं पर छिपा हुआ है या देश के किसी अन्य राज्य में है?
जिस तरह से लगातार Punjab Police और दिल्ली पुलिस का जो डेरा है वो पंजाब में है, यहाँ पर बहुत सारे डेरे जो हैं वो भी खंगाले गए हैं, धार्मिक स्थान खंगाले गए हैं और उन लोगों से पूछताछ भी हुई है जो किसी न किसी तरह से अमृतपाल से जुड़े हुए थे।
जी
तो उसको लेकर के यही खदशा जताया जा रहा है कि अमृतपाल जो है वो पंजाब से बाहर नहीं गया है। हालांकि कई जो बॉर्डर सील है, नेपाल का बॉर्डर सील है, आसपास के जो राज्य हैं वहाँ का बॉर्डर सील किया गया है और मुस्तैदी भी बढ़ाई गई है। पर आपको बता दें जिस तरह से एक के बाद एक गिरफ्तारियां पंजाब से हो रही हैं तो ऐसे में कहा जा सकता है कि अमृतपाल जाहिर तौर पर पंजाब में ही कहीं छुपा हुआ है।
शुक्रिया हरसिमरत इस पूरी जानकारी के लिए, बातचीत के लिए। अमृतपाल पंजाब में छुपा हुआ है, अमृतपाल के साथी को गिरफ्तार कर लिया गया है। अमृतपाल कब गिरफ्तार होगा, कब पकड़ा जाएगा, इस पर सभी की नजरें बनी हुई हैं।